Akshay Kumar film industry के सबसे सक्सेसफुल स्टार्स में से हैं। वो एक साल में कई फिल्में शूट करते हैं, लेकिन इस बार अक्षय की फिल्म्स को भी लग गई है कोरोना की नज़र। दरअसल एक रिपोर्ट के अनुसार अक्षय की इस लॉकडाउन के चलते एक नहीं बल्कि सात फिल्में फंस गई हैं। नजर डालिए इस रिपोर्ट पर। पूरी दुनिया इस समय कोरोना वायरस के संकट से जूझ रही है। इस महामारी के चलते देश में लॉकडाउन चल रहा है, जिसकी वजह से बॉलीवुड का कामकाज भी ठप पड़ा है। लॉकडाउन के चलते कई फिल्मों की शूटिंग कैंसिल हो गई तो कईयों की रिलीज डेट अटकी पड़ी है। इसमें सबसे ज्यादा नुकसान बॉलीवुड के खिलाड़ी कुमार Akshay Kumar को हुआ है। अक्षय उन फिल्म स्टार्स में से हैं जो पूरे साल लगातार फिल्मों की शूटिंग में जुटे रहते हैं और कई फिल्में एक साथ ही शूट करते हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार अक्षय के इस लॉकडाउन के चलते एक नहीं बल्कि सात फिल्में फंस गई हैं, जिसमें रोहित शेट्टी की सूर्यवंशी शामिल है। ये फिल्म मार्च में रिलीज होने वाली थी, लेकिन लॉकडाउन के चलते इस फिल्म की रिलीज कैंसिल हो गई। इस फिल्म के अलावा अक्षय के पास लक्ष्मी बॉम्ब भी है। इसमें वो एकदम अलग अवतार में नजर आने वाले हैं। साड़ी, चूड़ी और बिंदी वाले अवतार में अक्षय पहले कभी नहीं नजर आए। इस फिल्म की रिलीज का भी कोई अता पता नहीं है। इस साल अक्षय की मोस्ट अवेटेड फिल्मों में करण जौहर की बेल बॉटम भी शामिल है। इस फिल्म को 2020 के आखिरी में रिलीज किया जाना था, लेकिन अब इसके बारे में भी कोई जानकारी नहीं है। मिस वर्ल्ड रह चुकी मानुषी छिल्लर और Akshay Kumar की फिल्म पृथ्वीराज की शूटिंग शुरू हो चुकी है। यशराज फिल्म्स के बैनर तले बन रही फिल्म से मानुषी डेब्यू कर रही हैं। पहले ये दिवाली पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन मौजूदा हालात को देखते हुए अब ऐसा नहीं लग रहा है। अक्षय की एक और बड़ी फिल्म अतरंगी रे भी आने वाली है। इस फिल्म में सारा अली खान और धनुष अक्षय के साथ स्क्रीन शेयर करने वाले थे। इस फिल्म की शूटिंग भी शुरू हो गई थी, लेकिन लॉकडाउन के चलते शूटिंग रोकनी पड़ी थी। अब लगता है कि आनंद एल रॉय की ये फिल्म देखने के लिए दर्शकों को और लंबा इंतजार करना होगा। बच्चन पांडे फिल्म में Akshay Kumar के रफ लुक ने सभी को चौंका दिया था। इस फिल्म को क्रिसमस के मौके पर रिलीज किया जाना था, लेकिन अब इसकी रिलीज का भी कुछ पता नहीं है। वहीं इन सब फिल्मों के अलावा अक्षय एकता कपूर की एक एक्शन कॉमेडी फिल्म भी करने वाले थे। ये साउथ की एक फिल्म का रीमेक बताई जा रही थी, लेकिन अभी इस फिल्म का काम शुरू भी नहीं हुआ। अब देखना होगा इतनी सारी फिल्म्स और इतने ज़्यादा नुकसान की कैसे भरपाई हो पाती है और क्या फिल्मों को रिलीज करने के लिए अक्षय ओटीटी प्लेटफॉर्म्स का सहारा लेते हैं या नहीं। Entertainment desk.